हेलो फ्रेंड्स, आइए सेशन को स्टार्ट करते हैं, जो कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है। आप लोगों को 10 प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं, यहाँ से एग्जाम में आने की बहुत ही संभावना है ये जो प्रश्न है, तो इसलिए आप लोग इसे अच्छे से पढ़िए और रिवीजन करिए। चलिए समय को ख़राब नहीं करते हैं, जल्दी सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, इनमें से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? तो यहाँ आपको शब्द की शुद्ध वर्तनी बताना है। तो जो ज्योत्सना है, ठीक, आपको इसी को बताना है कि कौन सा सही लिखा है। तो इसका राइट आंसर जो है बी है, ठीक। आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, ज्योत्सना में तभी आधा होता है और सभी आधा होता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से अधिकरण कारक की विभक्ति पहचानिए। ऑप्शन है रा रे, से के, हे अरे, मे पर। यहाँ आपको अधिकरण कारक बताना है, जैसे कर्ता ने कर्म को, ठीक। तो आप लोगों का इसका जो आंसर है राइट आंसर डी है, अधिकरण में और पर होता है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो बताता है कि कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम का भेद नहीं है, ठीक। ऑप्शन है अन्य पुरुष, मध्यम पुरुष, अति उत्तम पुरुष और उत्तम पुरुष। तो आपको बताना है पुरुषवाचक सर्वनाम का भेद नहीं है, तो इसका राइट आंसर जो होगा सी होगा। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन ही भेद हैं, अन्य पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन है दो, चार, छः या फिर आठ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद जो होते हैं आठ होते हैं। इसका राइट आंसर डी है, जो कि विधिवाचक या विधानवाचक, निषेधात्मक, प्रश्नवाचक, विस्मयादिबोधक, आज्ञासूचक, इच्छासूचक, संभाव्यवाची और संदेहवाचक, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? शब्द है, व्यंजन है, स्वर है या फिर वर्ण है? तो भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होती है वर्ण है, इसका राइट आंसर डी है। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास के किस काल को वीर गाथा काल भी कहा गया है? ऑप्शन है आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल या फिर आधुनिक काल को। तो आदिकाल को हिंदी साहित्य के इतिहास में वीर गाथा काल भी कहा गया है। तो किसने कहा है, इसका आंसर आप लोग दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में कुल वर्णों की संख्या कितनी है? तो यहाँ आपको चारों ऑप्शन पढ़ने की जरूरत नहीं है। हिंदी वर्णमाला में वर्णों की संख्या बावन है, आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार आया है ये क्वेश्चन, ठीक, तो इसलिए आप लोग ध्यान रखिएगा। चारों ऑप्शन पढ़ने में समय को नष्ट न करिए, जो इंपॉर्टेंट है बस उसे ही पढ़ा जाएगा, बाकी आप लोग ध्यान से पढ़िए। एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं?
तो एक से अधिक वर्णों के मेल को अक्षर कहते हैं, इसका राइट आंसर ए है। अगला प्रश्न है, जीव का पर्याय है, ध्वनि है, जीव है, रसना है। सॉरी, यहाँ जीव का पर्याय होगा, जीव नहीं, जीव का पर्याय पूछा है यहाँ, तो ध्वनि होगा, जीव होगा, रसना होगा या फिर वचन होगा। तो जीव का पर्याय जो होता है रसना है। इंपॉर्टेंट है, पर्यायवाची शब्द एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, प्राची का पर्यायवाची शब्द है, पूर्व है, प्रज्ञा है, प्राचीन है या फिर प्रकृत है। तो प्राची का पर्यायवाची जो है पूर्व है, इसका राइट आंसर ए है। वर्णों के समुदाय को क्या कहते हैं? तो वर्णों के समुदाय को वर्णमाला कहते हैं, इसका राइट आंसर ए है। अगला प्रश्न है, अलंकेश का पर्यायवाची शब्द है, कुबेर का, चपला का, बादल का या फिर कल्प वृक्ष का। तो अलंकेश जो है कुबेर का पर्यायवाची शब्द है, इसका राइट आंसर ए है। चपला जो है बिजली का पर्यायवाची है, इसे भी आप लोग ध्यान रखिएगा। वर्तनी की दृष्टि से सही शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ आपको उज्जवल शब्द बताना है कि कौन सा शब्द सही है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर सी है। इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा कि उज्जवल में दोनों ज हमेशा आधे होते हैं, ठीक। आपका एग्जाम में कभी गलत नहीं होगा ये क्वेश्चन, आप लोग बस यही याद रखिएगा कि दोनों ज आधे होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, वाक्य का वर्गीकरण मुख्यतः कितने प्रकार से होता है? ऑप्शन है तीन, दो, चार या फिर आठ। तो वाक्य का वर्गीकरण मुख्यतः तीन प्रकार से होता है, सॉरी दो प्रकार से होता है, अर्थ के आधार पर वाक्य और रचना के आधार पर वाक्य, ठीक। तो इसका राइट आंसर जो होगा बी होगा कि वाक्य का वर्गीकरण मुख्यतः दो आधार पर होता है, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद और रचना के आधार पर वाक्य के भेद। अगला प्रश्न है, संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? ऑप्शन है चार, तीन, छः या फिर दो। तो संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, छ, त्र, ज्ञ और स्र। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, ज्ञ किस वर्ण के बाद आता है? ज के बाद आता है, त्र के बाद आता है, प के बाद या फिर ब के बाद। तो ज्ञ जो है वो ज के बाद आता है, इसका राइट आंसर ए होगा। इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्लास को आप लोग शेयर कीजिएगा, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग अच्छे से पढ़िएगा और रिवीजन कीजिएगा क्योंकि एग्जाम का टाइम बहुत ही अब करीब है, तो आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए। अगला प्रश्न है, किस रस को रसराज कहा जाता है? श्रृंगार रस को, बीभत्स रस को, करुण रस को या फिर शांत रस को।
तो श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है, इसका राइट आंसर ए है। चलिए अगला प्रश्न है, हिंदी में ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? तो हिंदी में ध्वनियाँ जो है दो प्रकार की होती हैं, स्वर और व्यंजन। कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये भी। अगला प्रश्न है, अद्भुत रस का स्थायी भाव है, क्रोध है, उत्साह है, विस्मय है या फिर भय है? तो अद्भुत रस का स्थायी भाव जो होता है विस्मय है। इसका राइट आंसर सी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्रोध जो है ये रौद्र रस का स्थायी भाव है, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। उत्साह जो है वीर रस का स्थायी भाव है, इसको भी याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और भयानक जो है ये भय रस का स्थायी भाव है। अगला प्रश्न है, आचार्य भरत ने किस रस को नाट्य प्रयोग में स्वीकार नहीं किया है? तो ऑप्शन है शांत रस, करुण रस, भयानक रस या फिर अद्भुत रस को। तो आचार्य भरत ने शांत रस को नाट्य रस में प्रयोग नहीं किया है, मतलब स्वीकार नहीं किया है। इसका राइट आंसर जो है ए होगा। अगर आचार्य भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या पूछे तो आठ होता है। आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा कि अगर पूछे कि आचार्य भरत के अनुसार रसों की संख्या तो आठ होती है और ऐसे पूछे कि रसों की संख्या कितनी है तो नौ होती है। ठीक, इन्होंने शांत रस को स्वीकार नहीं किया था। श्रृंगार रस, वीर रस, बीभत्स रस, रौद्र रस, हास्य रस, अद्भुत रस, भयानक रस और करुण रस को इन्होंने माना है रस। चलिए अगला प्रश्न है, रचना के आधार पर वाक्य कितने भेद हैं? एक होते हैं, तीन होते हैं, दो होते हैं या फिर पांच। तो रचना के आधार पर वाक्य के तीन भेद हैं। इसका राइट आंसर जो है बी है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य। अगला प्रश्न है, जिसका संबंध आध्यात्म से हो के लिए एक शब्द होगा। ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल में और आए हुए भी हैं पिछले एग्जाम को अगर देखा जाए तो। तो जिसका संबंध आध्यात्म से हो तो उसे आध्यात्मिक कहते हैं। इसका राइट आंसर जो है बी है। चलिए अगला प्रश्न है, आदरणीय व्यक्तियों के लिए हमेशा किस वचन का प्रयोग होता है? एक वचन का होता है, बहुवचन का होता है या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आदरणीय व्यक्तियों के लिए हमेशा बहुवचन का प्रयोग होता है। इसका राइट आंसर बी है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, बारह बरस लो कुकर जीवे और तेरह लो जिए सियार, यह पंक्ति किसकी है? विद्यापति की है, चंदवरदाई की है, नरपतनाल की है या फिर जगनी की है? इंपॉर्टेंट है ये भी क्वेश्चन। तो बारह बरस लो कुकर जीवे और तेरह बरस ले जीवे सियार, ये क्या कहते हैं, किसकी रचना है? जगनिक की है। ठीक, इसका राइट आंसर डी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा आप लोग।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, इनमें से किस एक कवियों का राजकुमार के रूप में जाना जाता है? तो कवियों के राजकुमार के रूप में जो है अमीर खुसरो को जाना जाता है। इसका राइट आंसर सी है, याद रखिएगा। हिंदी का प्रथम महाकाव्य है, पृथ्वीराज रासो है, बीसलदेव रासो है, या फिर खुमाण रासो है, या फिर परमाल रासो है। तो हिंदी का जो प्रथम महाकाव्य है वो पृथ्वीराज रासो है। इसका राइट आंसर ए है। इसके जो कवि हैं वो चंद वरदाई है, इसको भी याद रखिएगा आप लोग। और बीसलदेव रासो की जो रचना है, मतलब इनकी रचना के लेखक जो है नरपति नाल हैं, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नाक का बाल होना मुहावरे का अर्थ है, शत्रु होना, नाक में बीमारी होना, अकारण प्रिय होना, दरिया दिल होना। तो यहाँ पर आप लोग इन नाक का बाल होना और अकारण प्रिय होना इसमें कंफ्यूज होंगे। तो नाक के बाल होना मुहावरे का अर्थ होता है अकारण प्रिय होना, ठीक। तो इसका राइट आंसर सी है। अगला प्रश्न है, जो कठिनाई से मिलता है के लिए एक शब्द होगा। तो जो कठिनाई से मिलता है उसे क्या कहते हैं, दुर्लभ कहते हैं या फिर दुर्गम कहते हैं? इसी में आप लोग कंफ्यूज होंगे, तो उसे दुर्लभ कहते हैं। इसका राइट आंसर ए है। अगला प्रश्न है, कम बोलने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? मितभाषी, वाचाल, चपल या फिर मूर्ख। तो कम बोलने वाले के लिए एक शब्द है मितभाषी। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, प्रयागराज संज्ञा की दृष्टि से है, भाववाचक है, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक या फिर द्रव्यवाचक। तो प्रयागराज जो है वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। अगर शहर दिया हो, शहर लिखा हो तो वो क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा में आएगा। अगर एक शहर का नाम दिया है तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। हिंदी में अयोगवाह कितने होते हैं? दो होते हैं, चार होते हैं, छह होते हैं या तीन? तो हिंदी में अयोगवाह दो होते हैं। इसका राइट आंसर ए है, अंक और अह क्या है, अयोगवाह है। इसको भी आप लोग याद रखिएगा। समास का अर्थ है विस्तार है, विच्छेद है, संक्षेप है या फिर नवीन अर्थ है। तो समास का विस्तार जो होता है, अर्थ होता है वो संक्षेप होता है, विस्तार नहीं होता है, ना ही विच्छेद होता है। आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, मधुशाला के लेखक हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, सूरदास हैं, मलिक मोहम्मद जयसिंह हैं या फिर हरिवंश राय बच्चन हैं। तो मधुशाला के लेखक जो है हरिवंश राय बच्चन हैं। इसका राइट आंसर डी है। हरिवंश राय बच्चन की ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, चंद्रकांता के उपन्यासकार हैं Dharmveer Bharti, Bhagwati Charan Verma, Hazari Prasad Dwivedi, Devaki Nandan Khatri. Most important question, तो आंसर दीजिएगा आप लोग इसका। तो इसका आंसर जो होगा देवकी नंदन खत्री हैं चंद्रकांता की, ये उपन्यासकार है, मतलब ये उपन्यास है, तो इसका उपन्यासकार पूछा है तो देवकी नंदन खत्री हैं। अगला प्रश्न है, अग्र का विलोम शब्द क्या है? च्युत होगा, पश्च होगा, आगे होगा या फिर उग्र होगा? तो अग्र का विलोम जो होता है पश्च होता है, इसका राइट आंसर बी है। ढाई अक्षर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए, यह पंक्ति किसकी है? कबीरदास की है, सूरदास की, मीराबाई की या फिर रसखान की? तो ढाई अक्षर पढ़े प्रेम का सुपंडित हो, यह कबीरदास की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा ताकि एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप लोग गलत ना करिएगा, क्योंकि हिंदी एक स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आप लोग हिंदी में अच्छा करेंगे, जीएस में अच्छा करेंगे, रीजनिंग भी अच्छा करते हैं, मैथ आपका अच्छा नहीं है तो भी आपका सिलेक्शन हो जाता है। आप लोगों को सर डेली जीएस का लाइव सेशन करवा रहे हैं, वहाँ से आप लोग जुड़िए और अच्छे से पढ़िए। जो भी आपको डाउट हो सर से पूछिए, सर आपको क्लियर करेंगे उसको। चलिए अगला प्रश्न है, जिस समास में यहाँ समास होगा पूर्व पद और उत्तर पद दोनों ही प्रधान हो, वह किस प्रकार का समास कहलाता है? तत्पुरुष, बहुव्रीहि, द्वंद्व या फिर द्विगु। तो जिस समास के पूर्व और उत्तर पद दोनों ही प्रधान होते हैं वो द्वंद्व समास होता है। इसको आप लोग याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए। आप लोगों का स्कोर क्या था कमेंट कीजिएगा। आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। जय हिंद।